Everyone, welcome back to my channel. दोस्तों, बताना चाहूँगा कि आने वाले समय में सरकार परिषदीय विद्यालयों के बच्चों को अब सुविधाओं के बदले पैसा देने जा रही है। अर्थात बच्चों को जो प्राथमिक विद्यालयों में सुविधाएँ मिलती हैं, जैसे ड्रेस, बैग, जूता मोजा, स्वेटर आदि सभी चीज़ों का पैसा अब सीधे अभिभावकों के खाते में ट्रांसफ़र किया जाएगा। इसके पीछे तर्क यह दिया जा रहा है कि विद्यालयों के माध्यम से जब ये चीज़ें वितरित होती हैं तो उसमें गुणवत्ता का अभाव रहता है। जब अभिभावकों के खाते में सीधा पैसा पहुंचेगा तो अभिभावक अपने बच्चों को उच्च गुणवत्ता की चीज़ें ला करके देंगे। लेकिन दोस्तों, क्या हकीकत में अभिभावक उस पैसे का उपयोग अपने बच्चों के लिए सुविधा सुविधाएँ प्रदान करने के लिए खर्च करेंगे या उसे अन्य कार्यों में लगा देंगे? मुझे तो ऐसा नहीं लगता है कि अभिभावक उस पैसे से बच्चों को सुविधाएँ प्रदान करेंगे। आइए देख, दिखाते हैं दोस्तों समाचार क्या है। हाँ तो दोस्तों, आप देख पा रहे हैं बेसिक शिक्षा विभाग सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले विद्यार्थियों की यूनिफॉर्म, स्वेटर, जूते मोजे और स्कूल बैग का पैसा सीधे अभिभावकों के खाते में दे सकता है। इस बार फिर विभाग इस प्रस्ताव को कैबिनेट में रखने जा रहा है। इस फैसले से एक दशमलव पाँच आठ करोड़ विद्यार्थियों को फायदा पहुंचेगा। हालाँकि पिछली बार भी विभाग अभिभावकों के खाते में पैसा भेजने का प्रस्ताव सरकार को भेज चुका है, लेकिन मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ इसे नामंजूर कर दिए थे। नए शैक्षिक सत्र के लिए फिर से प्रस्ताव तैयार किया जा चुका है। राज्य सरकार दो जोड़ी यूनिफॉर्म, एक जोड़ी जूता, स्वेटर, जूते मोजे और स्कूल बैग निःशुल्क देती है। इस पर लगभग 1800 करोड़ रुपए खर्च किए जाते हैं। पाठ्यपुस्तकों और मिड डे मील की व्यवस्था पहले की तरह ही रहेगी। यूनिफॉर्म का मूल्य तीन सौ रुपये तय है तो जूते के लिए एक सौ पैंतीस रुपया, मोजा पंद्रह से बीस रुपया और स्वेटर के लिए दो सौ रुपया। अभिभावकों के खाते में पैसा देने के पीछे मंशा यह है कि वे अपने बच्चे के लिए बाजार से उत्कृष्ट सामान खरीदेंगे, जबकि सरकारी खरीद में गुणवत्ता से समझौते की शिकायतें आती हैं। वहीं कमीशनखोरी जैसी शिकायतों से भी निजात मिलेगी। वहीं समय पर सामान बच्चों के पास पहुंचेगा, जबकि अभी पूरा वर्ष बीत जाता है और यूनिफॉर्म बनती रहती है। एक बच्चे को मिलेगा छः सौ रुपये यूनिफॉर्म के लिए, दो सौ रुपये स्वेटर के लिए, एक सौ पैंतीस रुपये जूता मोजा के लिए इक्कीस रुपये और स्कूल बैग के लिए सौ रुपये। लेकिन दोस्तों, सोचना ये है कि क्या अभिभावक इन पैसों का उपयोग अपने बच्चे को यूनिफॉर्म, स्वेटर, जूता मोजा और बैग दिलाने में कर पाएंगे? क्योंकि मुझे तो लगता है दोस्तों कि अभिभावक के पास जब पैसा आएगा तो सबसे पहले वह अपने परिवार की जो सबसे बड़ी ज़रूरत होगी उसमें उस पैसे को वह खर्च करेगा और फिर हमारे बच्चे वैसे ही फटे हाल आएंगे जैसे कि पहले आया करते थे। अभिभावक उन्हें ना तो यूनिफॉर्म दिला पाएगा, ना स्वेटर, ना जूता मोजा और ना ही बैग दिला पाएगा। बच्चे उसी अपने पुराने फटे कपड़े में विद्यालय आने के लिए फोर्स हो जाएंगे।
तो मुझे नहीं लगता है कि ये जो है सुविधा, ये व्यवस्था ज़्यादा उचित होगी। लेकिन अगर सरकार को लगता है कि नहीं ये ज़्यादा सही है तो सरकार ऐसा करेगी और उसे कर, जो कर सकती है, ठीक है, ये उसकी इच्छा पर निर्भर करता है, उसमें हम आप कुछ नहीं कर सकते हैं। तो दोस्तों ये रहा छोटा सा समाचार, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार।